नमस्कार, मैं हूँ साक्षी और आप देख रहे हैं रूबरू बिहार। बिहार का ये लोकसभा सीट कभी कांग्रेस का था गढ़, रिकॉर्ड बरकरार। जानिए aurangabadloksabhaseat का राजनीतिक समीकरण। औरंगाबाद क्षेत्र मगध जनपद का एक महत्वपूर्ण हिस्सा रहा है। कोलकाता की दिल्ली से जोड़ने वाली सड़क जीटी रोड इसी शहर से होकर गुजरती है। औरंगाबाद करीब 108 सालों तक गया जिले का अनुमंडल था और उसके बाद इसे स्वतंत्र जिले का दर्जा प्राप्त हुआ। 26 जनवरी 1973 को इसे एक जिले का दर्जा प्राप्त हुआ था। इस जिले को सूर्य नगरी के नाम से जाना जाता है। यहाँ का पश्चिमा विमुख सूर्य मंदिर अपनी अनोखी कला और पौराणिक इतिहास के कारण काफी लोकप्रिय है। हजारों श्रद्धालु यहाँ पूजा करने के लिए आते हैं। मान्यताओं के अनुसार यहीं से च्यवनप्राश का आविष्कार हुआ था। बिहार के पहले उप मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री अनुग्रह नारायण सिंह की ये भूमि है। इन्होंने भारत की आजादी की लड़ाई में अहम योगदान दिया था। साल 2024 में औरंगाबाद का विकास कार्य जारी। औरंगाबाद बिहार का पावर हाउस बनकर उभरा है। शिक्षा, स्वास्थ्य, संचार हर क्षेत्र में यहाँ विकास देखने को मिल रहा है। यहाँ की नवीनगर बिजली परियोजना राज्य की सबसे बड़ी परियोजना है। भारतीय रेल बिजली कंपनी यानी कि BRBCL यहाँ बड़े पैमाने पर बिजली उत्पादन के कार्य में लगी हुई है। आपको बता दें कि कुछ दिनों पहले ही कांग्रेस नेता राहुल गांधी भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान औरंगाबाद पहुंचे थे। वहीं इनके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी औरंगाबाद पहुंचे। इस दौरान पीएम ने यहाँ के लोगों को करोड़ों की योजनाओं की सौगात दी है। केंद्र सरकार ने यहाँ 18,000 करोड़ रुपए से अधिक की राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं की शुरुआत की है और इसके साथ ही यहाँ 6 लेन वाले पुल का निर्माण कार्य भी किया जा रहा है। इसके अलावा इस जिले को 3 रेल परियोजनाएं मिली है। अब तक किसका रहा इस क्षेत्र पर दबदबा? साल 2014 में औरंगाबाद की सीट से भाजपा ने जीत हासिल की थी और इस सीट से सुशील सिंह की जीत हुई थी। उसके बाद साल 2019 में भी इनकी जीत बरकरार रही। वहीं साल उन्नीस सौ बावन में होने वाले देश के पहले लोकसभा चुनाव में औरंगाबाद गया का हिस्सा हुआ करता था। गया पूर्व में हुए चुनाव में कांग्रेस के ब्रजेश्वर प्रसाद सिंह ने जीत हासिल की थी। यहाँ पहली बार साल उन्नीस सौ सत्तावन में लोकसभा का चुनाव हुआ और उसमें कांग्रेस के उम्मीदवार सत्येंद्र नारायण सिंह ने जीत हासिल की। उन्नीस सौ बासठ के चुनाव में कांग्रेस पार्टी की हार हुई। स्वतंत्र पार्टी के उम्मीदवार ललिता राज लक्ष्मी की जीत हुई थी। उसके बाद साल उन्नीस सौ सड़सठ में कांग्रेस ने इस सीट पर दोबारा जीत हासिल की। कांग्रेस के सत्येंद्र नारायण सिंह ने संयुक्त पार्टी के उम्मीदवार को हराया था। इन्होंने कई बार यहां से जीत दर्ज की। ये पहले शख्स थे जिन्होंने इस सीट से पांच बार जीत हासिल की थी और बाद में वो बिहार के मुख्यमंत्री भी बने थे। साल 1980 में इन्होंने कांग्रेस और भारतीय लोक दल को छोड़कर जनता पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ा और उसके बाद भी इन्होंने इस सीट पर जीत हासिल की थी। उन्होंने इस बात को साबित कर दिया था कि औरंगाबाद की सीट पर उन्हें हराना किसी भी पार्टी के लिए आसान नहीं था। साल उन्नीस सौ चौरासी में कांग्रेस ने सत्येंद्र नारायण सिंह को एक बार फिर से अपनी ही पार्टी में शामिल कर लिया था और उसके बाद सत्येंद्र सिंह ने जनता पार्टी को हरा दिया था। वहीं साल 1999 में यहां कांग्रेस ने बाजी मारी थी। साल 2009 में यहां जदयू ने खाता खोला था और जनता दल यूनाइटेड के प्रत्याशी सुशील कुमार सिंह ने आरजेडी के उम्मीदवार शकील अहमद खान को हराया था। साल 2014 में सुशील कुमार ने भाजपा के टिकट पर चुनाव लड़ा और जीत हासिल की। साल 2024 के चुनाव पर टिकी सभी की नजर। लोकसभा चुनाव के नजदीक आने के साथ ही औरंगाबाद में राजनीतिक गर्माहट तेज हो गई है। फिलहाल भाजपा ने इस सीट से दो बार जीत हासिल की है। साल 2014 और 2019 में भाजपा के सुशील सिंह यहां से सांसद चुने गए थे और इससे पहले सुशील सिंह ने साल 2009 में जनता दल के टिकट पर यहां से चुनाव लड़कर जीत हासिल की थी। साल 2004 के बाद इस सीट से कांग्रेस उम्मीदवार की जीत नहीं हुई है। बताया जाता है कि इस सीट के वोटर सबसे अधिक राजपूत है। वहीं 10 प्रतिशत वोट बैंक यादवों का है, जबकि मुस्लिम मतदाताओं की संख्या आठ दशमलव पाँच प्रतिशत है। ऐसे में ये देखना दिलचस्प होगा कि एनडीए या फिर महागठबंधन में कौन सी पार्टी की इस सीट पर जीत दर्ज होती है। अभी के लिए इतना ही। अब जाते जाते हम आपके लिए एक सवाल छोड़कर जा रहे हैं। आपके अनुसार क्या इस बार औरंगाबाद सीट पर भाजपा की जीत बरकरार रहेगी? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए आप देखते रहे रूबरू बिहार। धन्यवाद।